नमामीस मेसान निर्वान रूपम विभम व्यापकम ब्रम्म वेदाश रूपम निजम निर्गुणम निर्विकल्पम निरीहम चिदाकास माकास वासम भजेहम मंतर पढ़कर सुना देना आउम पूड मिदाहा पूड मिदम पूड नाद पूड उच्छेते पूड नस इश्वर के बारे में पूछेगा तो बता देना कि नतस्स से परतिमास दिये सनामा महद्दसा चैशे एक एक विर्धै कहईवा पूछेगा कि इश्वर एक होता को डला कारिया चतुर तर्देव चंदर का पंचम विंदू सन्युक्ता अजान के उपर अगर तुम्हारे इल्लिगेशन्स लगाए तो पढ़ देना उच्छला पीसर्व भक्षी भविश्यती जनूम विना कॉलम चपश्वश्टे शाम भक्षया मताम मुस्र नेवसं सकार मुहम्मद الرسول ल्ला के बारे में अगर पूछे अंति मौरिशी के बारे में कि मुहम्मद आकरी नभी है कहां से थाबित है तो पर देना आसम ल्ला मिले मितना वरुना दिवियानी धत्ता इलले वरुनो में तरस्ते जसकामया होतार भिंदरो होतार मिंदरो महासुर इंदरो मटी पत्थर लकडी कंकर की अबादत करना भी गुना है नदेवा मुरचलामया नकांस्टे विदते देओना पाशाने इंसानों को परमात्मा मानना भी गुना है अविक्तम विक्तिमा पन्यम्मन यंतिमा मबुद्दमा और अगर कोई इन इश्वर वो होता है जो नजर नह आता नसंदुरूशी नसंदुरूशी टिस्तितीर उपमस्या नचक्षुशा पश्यते कश्चने नम परमात्मा वो होता है जो कभी नजर नहीं आता वैदों में है आपके मनुसमर्ती सफा नंबर 119 के अंदर लिखा है प्रोच्छिथम भक्षन मामसाम वैसनावम के इनसा अगर कोई इंसान मास खाना चाहे तो मंत्रों द्वारा पवित्र करके खाया जा सकता है मंत्र द्वारा पवित्र करके खाया जा सकता है इसलाम के अंदर क्या है अगर कोई जिबा करे हलाल जानवर तो बिसमिल्ला पढ़े यही है यही कॉंसेप्ट मनुसमर्ती में अगर को जंगल के पशू पक्षी प्राणी के भोजन है पशू पक्षी जानवर आया पशू पक्षी पशू जंगल पक्षी परिंदे पशू पक्षी प्राणी हमने का प्राणी कौन है इंसान भोजन भोजन मेंस खाना पेकना नहीं खाना